हेलो नमस्ते वलकम तो मैथ अडिक्शन रो यो वीडियो महामें दिस्केशन गरने सहूं नेपाल राष्ट्र बैंक को एसिस्टेंट टू को प्री टेस्ट एक्जाम को लागे इंपोर्टेंट मैथमेटिक्स को मॉडल से टू इस महामें दस वडा महत पून को सर्चा गरने सह वीडियो एक्दमीय उस्टील रो इंटर्स्टीं सहू तैसले इसला सम्हो हेरन वाला इण वाला विश्ति इसलाओ स्टाइम लेस्ट पिर्जाम स्टील प्री मार्श्टम आप धालों को स्टील से बराबर को सामान कहन दो रत्य गरन परी ट्रस्ट मॉस्ट इसको आधा लाई 5% नाफा मा विक्री गर्यों अब उसले बागी सामान लाई कोती मा विक्री गर्नू परला ताकी उसले समग्रमा 20% नाफा होस सो यो क्वेशनले खासमा बन्न कोजी को के हो बन्ना यरी एउटा बेक्तिले रू 4 से बराबर को सामान किन्यों सो हमसंग टोटल कॉस्ट प्राइज जो छा त्यो हो रूपीज 400 तेस पसी उसले एसको आधा मतलब रू रूपीज 200 बराबर को सामान लाई 5% परसेंटेज प्रोफिट मा विक्री गरी सक्यों अपस जो आधा बागी सा मतलब रूपीज 200 को सामान जो बागी सा तेसलाइक कती प्रतिशत नाफामा बेशनु परला ताकी समग्रमा अथवा ओवराल प्रोफिट 20 परसेंटेज होस्ट यो हो क्वेशन टिक सा ओवराल प्रोफिट 20 परसेंटेज हुने गरी तब यली यो हि पिनी 200 सा एता बट्य पिनी 200 सा दूईटेख केसेस माँ सीली सेम चाए 200 प्रूहँ झाड़देज हुने तता बागी रूपय को नाफा मतलब यो और को उनकलना सतनु हूंशर शिंपल फॉर्मला यूस गरेर ओवराल प्रोफिट बराब्र एक स्लसफ सा को नि निकालना या निरो ओबराल प्रोफिट हामलाइद दियेकुश 20, तेस पसाड़ी X बनेको यो पईलो दुईसे मा यो CP को जो आधा गरेम हामले दुईसे, S मा भगेको नाफा, त्योकति यो 5 हो, अब Y को मतलब होंच, बागी रहेको CP अत्वा 200 रुपीज मा हुने प्रोफिट यो हामला यो बागी रहेको यो आधा सामाँच, तेसला उसले 20 प्रतिशत नाफा मा बेचनु परनेच, सो अप्शन नमबर D is the right answer, साक्यो को तिशा चिलो चाहिता Q2, the average marks of 4 subjects is 120, चारोडा भिसे को आउसत अंक, एकसे बीस हो, इफ 33 was misread as 13 during the calculation, कुने योटा भिसे मा, बिद्यार्थिले 33 नमबर ल्यायको थियो, तरत तेसला उसलाई, बाइ मिस्टेक, तेरा भनेर लेक्यो ल्यायको तेत तिश्थियो, तरत तेरा भनेर लेक्यो, एसको मतलब यो आउसत गलत भायाले, तेस भाये, what will be the correct average, साई आउसत कती होंच, क्यो आमले निकालनी, ठीक्सा तो एकदम सजिलो स, कईले बनी 100 आउसत निकालनी क्वेशन आयो नि, एसमा सबसे फर्स्ट मतलबाई की गरनोंच, बंदारी, पहला गलती टोटल निकालनो परसा आमले, रतेस भाड़ यो गलती बैल्यू घटायर, 100 बैल्यू जोड दिनो परसा एक लाइन मा एसला है कसरी गरिंच, गलती टोटल निकालने तरिकाउंच, 4 बिशेको आउसत अंक, एक से बीज, टेसो भाएत भाएको टोटल हुंच, 4 इन्टु 120, यो नमबर अब सब्जेकले, एवरेज लाह मल्टिप्लाई गरने, एसले आमले दिनच, टोटल, सो यो आय चार से असी आयो, ठीक्स, 4 अटा बिशेको माक सरू जोडेर कती बने गोरेच, 4 से असी बने गोरेच, तर एसमा एवटा वैल्यू तो गलती थियो, त्यो कुन हो, 13, सो हामी के गर्दियों, 13 एस वडा माइनस गर्दिनच, किनो मनी यो बाई मिस्टेक लेखेगो, र एसको स 20, 20 रा 4 से असी जोडने वने 500, तो तबाईको 100 टोटल कती रहेच, 500 रहेच, 100 टोटल, अब आमले निकालने ओ, करेक्ट एवरेच, सो 100 आउसत कती वला, करेक्ट एवरेच निकालने तरीका, सही टोटल, डिवाइड़ बाईड़ बाईड़ को संख्या, 24, तो एक से पच्च सायालच, सो अप्षन नमबर C is the right answer हीद, S लाए तपाई S रिबनी गरना सकनोंच, सही मार्क सो 33, गलत मार्क सो 13, तो 33 रा 13 को अंतर कती हुँँँच, 20 को अंतर हुँँच, यो B सलाए तपाई डिवाइड करदिनू 4 अटा सब्जेक ले, सो 20 बाई 4 गरदिनी हो बनी बिज स्कोंच नाऊसा पास, येसको मतला हुँच, तपाई को पुरानो अउसत स 120, तो चाहिए अब पास ले बड़े आलच, सो प्लस 5 गरदिनू स्रनाय अउसत आयाँच, 125, साख्यो, कदी सजिलो साहिए, येसरे पाई गरना साख्योंच, ये से रिबन तपाई गरना साख्योंच, ये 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 साख्योंच, रिमेरिंग वर्क निकालने तड़िका 1-7 by 10 बराबर 3 by 10 काम बागी रएको थियो यो 3 by 10 काम A रब B ले मिले र पुरा गरे को हो चार दिनमा तेसो भई हामी भन्ना सक्साँ A plus B ले 3 by 10 काम कती दिनमा पुरा गरे? 4 दिनमा तेसो भए A plus B ले पूरे काम कती दिन मा गर्शन होला 10 ले 4 ले multiply गरने रो यो 3 ले divide हुँँच So 10, 4 जा 40 40 by 3 डेज मा पूरा गरना सक्षन पूरे काम So 40 by 3 भनेगो कती हो 13, 1 by 3 हुँँच तेरो तिया 29, 49 plus 14 13, 1 by 3 डेज लागने रहिश मतलब option number C is the right answer याने रो तबाईले ध्यान दिनू पढ़ने कुरा यो 4 दिन भनेको B को मात्र हाईन याने रो with the help of B लेएगुच येसको मतलब A ले B संग मीले र बाकी रहेको काम 4 दिन मा पूरा गरेको हो सो हामले लेगियों A plus B ले बाकी रहेको काम 3 by 10 येन कदी दिन मा पूरा गरे 4 देज मा रहिया आवटा हामले निकाल दियों कि पूरे काम गरना कदी दिन लागने रहेश सक्क्य वैता येसमा यो 15 देज को कुने पुनी यूज हामले गरे नौ है question number 4 which of the following fraction is the largest तल दियेका भिन्न हर मद्दे सबय वन्दा ठूल भिन्न कुन होंच ये आमले पत्ता लगाऊने जस्ताइ यानिरा पहलो भिन्न दियेको स 7 by 8 12 दियेको स 13 by 16 13 रो स 31 by 40 रो लास्ट वाला स 63 divided by 80 अब स्यानोर ठूल भिन्न पत्ता लगाऊने धेरे तरिका रोंचन question माथे depend गरसा कुन्चाइ तरिका पर्टिकुलर question माँ शूट करसा ठीक्छा जस्ताइ यानिरा निरा नुश 8 16 48 यो सब पहला आठ ले भाग जान्च तेस वह तपाई सबसे पहला के गरनूंच LCM लिनूंच LCM लिने यो संपून संख्यार को LCM लिनूंच आठ शोल चालिस अस्सी एसको LCM अस्सी आयालच ठीक्छा LCM कसरी लिनू पर्षा वन्ने बारे तपाईला confusion शावने तपाई मेरो LCM रो SCF वाला पुरानो वीडियो जरू हें वाला तेस वड़ा एकदम क्लियर हुनच तपाईला कसरी LCM लिनू पर्षा अईलेको लागी में एतिक बुझाई दिनूच लिक सरल तरी गाले जस्ता याने रत बाईसंगा चारड़ा संख्यास 8, 16, 40, 80 सबसे ठूलो संख्या वनेको 80 हो 80 लाई 8 ले डिबाइड गरना सकिन्च 80 लाई 8 ले पून रूप मा भाग जान्च 30 लाई 8 ला हटाइधिनूच 80 लाई 16 ले भाग जान्चे गरना जान्च लाई न 60 लाई अशी 60 लाई 40 ले बाग जान्चे गरना जान्च 80 42 ले गर दिन्यें दु यहांँच ठ्याक कै 40 लाई हटाइदिनूच तवई 9 ले ले को 80 लसेम उन्च यहोटा अरको उधारा नेरनुस जस्ते माननुस तबाईको 6 रब पंद्र एसको एलसेम कती हुँँँच पंद्र होदा नहीता किना बनी पंद्र लाईता 6 ले भाग जादा नन्ता तरा ठूलो संख्या पंद्र नेशा सो एसला आमले एसरी बोक्स मालें 15 लाईच हो ले भाग जादेना तेसवहे 15 पंद्र पसि अउने 15 को ऍेक्स्ट गुणां कुणुँँच नेक्स्ट मुल्टिपल 15 गुणाद 2 30 स्लाइट चोले बाग जानचे की जानगी जानच तेसक बैको सार पंत्र को Lcm 30 हुनच 30 हुनच सो Lcm बनेको त्यों स्यानु संख्या हो जस्लाइट D A को सम्पूर्ण संख्या हो औरले पूर्ण रूप मा डिबाइट गणना सके नच ठीक, सो अईलेको लागे जाई, एटी एलसेम होंचा बनेरो बुजनु जाई, अब तबाईको काम केशन या निरव बनना हीरी, सपपईको डिनॉम्नेटर, यो जो तल पट्टीको हिस्चा सा, येसला है के बनाऊने, सेम बनाऊने, सेम को मदलाँ असी बनाऊने, ताकी कमपा सत्तरी बन्जा, तल असी बन्छा, आमरो मेन टार्गेट, तल असी बनाऊनु जा, किनाऊने, अबने आमरो लसेम 80 आएको स, ठीक, अब तेरव बाई सोल्ल, यो सोलला लाए असी बनाऊना के गरणू परला, गुणा पास गरणू परला, माति पट्टिवणी गुणा पास सो यह उन्स 65 divided by 80 थाड़ वालामा हामी into 2 गर दिन्साओं तोलर माथी माथी बयाल स 12 तोल बयाल स 80 लास्ट वालामा केई गरनु परदना किनवनी या निरत 80 नेच सो एक ले गुणा गरेको हो निर बूजदा बनियोच केई फरग परदना सो माथी 63 तोल 80 सेम टू सेम आमली यानिर बेसिकली केई गरें सपपई को दिनॉम्नेटर लाई सेम बनायों 80 80 80 कमपारेजन गरना वा सजिल होंज सो यदि सपपई को दिनॉम्नेटर सेम सह वने सबसे ठूलो भिन्न या फ्रैक्षन त्यों होंज यदि सको नुम्रेटर माथी वाला हिसा सबसे ठूलो उन्च सो सत्तरी, पईसर्टी, बासर्टी रतिर्शर्टी मा सबसे ठूलो संख्या कुन होंज सत्तरी होंज राइट सो यदि सको मतलाब 7 बाई एड बनिगो सबसे ठूलो फ्रैक्षन हो सो अप्षन नूमबर A is the right answer क्वेशिन नूमबर 5 The SCF and LCM of two numbers are 8 and 48 respectively कुने दु यवटा संख्या को तपायलाई SCF रा LCM दिएको सा 8 रो और तालिस इफ वन अब दे नूमबर इस 24 त्यो दु यवटा संख्या और मद्दे यवटा संख्या चाहिए सो भीज हो बने और को संख्या के उन्सा त्यो आमले पत्ता लगाऊनी ठीक्सा सो कईलिबनी एस्तो टाइप को कुईशन आयो जानेरो तबाइलाई दु यवटा संख्या को LCM रो SCF दिएको सा रत्यो दु यवटा संख्या और मद्दे यवटा संख्या पन दिएको सा बने हमेशा तबाइ यो टेक्नीक लगायरो औरको संख्या निकालना सक्नों जा फर्स्ट नमबर पहिलो संख्या मुल्थिप्लाइड बाइ सेकेंड नमबर दोसरो संख्या बराबर LCM इन्टु HCF यो तरिका लगायरो तबाइ सेकेंड नमबर डिटर्माइन गर्णू सक्नों जा सो या निरो पहिलो संख्या तबालाए 24 दिएको सा सेकेंड नमबर हामलाए थास है न एक सिन्गू लागी हामित येसलाए X1 दिन्शा LCM हामलाए दिएको सा 48 सेकेंड नमबर डिटर्माइ थास हामित येको सा 8 यो दुटाम देजुन से अगाड़ी पसार लेके वनियोंसा के फरक पर दना अबच्वबिसले और तालीसलाए दुईपटक कार दिनूस आड़ दुनिकी येको सोलला येसको मतलाँ दोसरो संख्या कथी रहेज सोर 16 तबाईगो एंसर वन्च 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 सो अप्षिन नमबर D is the right answer क्वेशिन नमबर 6 Find the rate of simple interest साधराण ब्यास को दर हामले परता लगावनी इफ रुपीज टूल हंड़ Amounts to rupees 1440 in 2 years यदी रू बारस हैको मिस्रधन दूई बरस Taj Mahana 1440 हुन्च वन्च वन्च वनि भ्यास को दर कती हुχंच त्यां अमले निकालिनी यो साई प्रिंसिपल हो यो तबाईगो amount हो यान युरा Time दियेगूच ठीकसा फोर्मलारुन न लगाउन वला ठीक से एतिकी गरनों सकीन जेरनुस तब ऐसंग प्रिंसिपल बारसे स बारसे रुपया बडेर कती बयालियो 1440 बयालियो 12 से रुपया बडेर 1440 मही सक्यो कती बर्षमा? 2 बर्षमा तेस बए तबाईले 2 बर्षमा Simple Interest कती कमावनुगो कती बयालियो 1440 बड़ बारसे सब प्रैक्शन कर दिनूस घटाई दिनूस 2440 रुपया तबाईले बयालियो बयालियो बर्षमा 2 बर्षमा 240 रुपया कमावनुगो हैो तेस बए एक बर्षको बयालियो कती उन्च एक बर्षको बयालियो न्चा 240 divided by 2 अथवा एक से 20 रुपया एक बर्षको बयालियो थे 120 तौना हामले तो बयाख को दर निकालनूस विज़ए एक बर्षको बयालियो लिखने डिवाइड गरनूस प्रिंसीपल ले रम्मल्टिप्लाइ गरनूस थे 100 ले शो ओब्येस ली तबाई को percentage of 1.9 is 1.14 बनेको 1.9 को कती प्रतिशत हुँँँज त्यो आमले निकालने so 1.14 लाई माथे लेखनुँँँज divide मा लेखनुँँज 1.9 रगुणा गरदिनुँज 100 येले जदिया आते तपाईगो आंसर हो so अब येलाई simplify गरदा है रे एसरी गरणुँज ये 1.9 बनेको वास्तामा 1.90 हो यानेरा 0 लेखदा फरप परदन so अब तपाई ये वाला पोइंट र ये वाला पोइंट हटाउना सकनुँज माथे आउस एकसे चाउद तोलाउस एकसे नब्बे multiply by 100 येज़ इकोल्स तु अब यो माथे र तोलाँ ठाके उन्नाईस ले काटना सकेंज उन्नाईस ले येलाई 6 पड़क जान्च 19 इन्टु 6 गर्ण चेक गर्णा सकनुँज 9 6 जा 54 गो 4 5 6 1 जा 6 प्लस 5 11 114 ठाके काट्च उन्नाईस ले 10 पड़क तोला पट्टी 00 बनी काट दिनुज 4.2 into 4.2 minus 1.9 into 1.9 divided by 2.3 into 6.1 यो डिसमल संगो रिले टेट कुशन हो असला है सिंप्लिफाई गरे पिसी काट या इन्स राऊस अबनेर सुदिरा सामलाई सो यान इर 4.2 into 4.2 सा असला हमिल एकना सक्सम 4.2 को होल स्कार माइनस 1.9 into 1.9 लाई तबाई 1.9 को होल स्कार लेकना सक्सम रूज उतला पर टी सेम 2.3 into 6.1 अब मात पर टी A स्कार माइनस B स्कार जस्तो कही बन्यो A को स्कार माइनस B को स्कार सो यसको फर्मूला की होंचा A प्लस B A माइनस B X रोड़ी प्लस लेकने X रोडी माइनस B, चिक सा, A square minus B square गो सुत्र, A plus B, A minus B बने रहा मने लगाई देगो, चिक, divided by 2.3 into 6.1 equals to, अब 4.2 रा 1.9 आड गरनी होबनी 6.1 बनी आल्सा, रब 4.2 रा 1.9 गटाई दिनी होबनी 2.3 आल्सा, दिवाइद मा 2.3 into 6.1 रानुस माथिर तॉला केशा, शेम शेम नंबर अरुसान, तेसले पूराई कैंसल उन्सार, और एसको आंसल काथ याल्सा, वाना याल्सा, सो अप्षिन नंबर B is the right answer. Q9. The difference between two positive numbers is 10, and the ratio of those two numbers is 5 is to 3. Find the product of the two numbers. दुयोटा घनात्मक संक्या हरु 20 को अंतर या difference तभाईलाई 10 दिएकुशा, र त्यो दुयोटा नंबर अरुको ratio या अनुपात तभाईलाई 5 is to 3 दिएकुशा, तेसले त्यो दुयोटा नंबर लाई multiply गरदा हेरी, कोटे आंसर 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 या आम लाई सोधिरा आंसर चीक्शा, तो एकँगाम सजिलोस या नुपात तभाई एसरी गरना सक्नूँशा, तभालाई 2 योटा नंबर को ratio दिएकुशा 5 is to 3 दिएकुशा, तो येदी तभाई ले फर्स नंबर लाई 5 र दोसर नंबर लाई 3 नाई मांदी नुबहे वनी, यो दुटाला multiply गरदा हेरे कर आंसर 15 आई राच, 5 into 3, 15, तो A, B, C, D मदे सही आंसर आप्शन ते युँँचा, जसलाई 15 ले भाग जान्च, 25 ले 15 ले डिवाईट गर्ना सकी दाना, एकुरेटली, इक्जाक्ली डिवाईट हो दाना, 125 बनी उनसक दाना, किना बनी 125 ले पंद्र ले काहा भाग जान्च, 15 into 9 गर्दी ने हो बनी 125 उन्च, 15 into 8 गर्दा हेरी 120 उन्च, 125 ताओ दाना, सो अप्शन नम्बर C बनी हो दाना, अप्शन नम्बर B बनी हो नसक दाना, किना बनी 175 ले 15 ले डिवाईट जादाना, तपै चेक गर्ना सकनूँच, 5, 3, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 25, 35 ले 3 ले डिवाईट जादाना, सो योपनी बहाईट बसे कुन, अप्शन नम्बर A is the right answer, उत्तिके था वयाले बहाईट नूस, सपोज मनूस यानिर, कुने योटा और को संख्यापनी भाग बहाग बहाईए, जसलाई 5 ले भाग जान्थे वरे, मनूस, पर एक्जाम्पल, यानिर, मैले राग दिये, 150, अब 1 से 50 लाईता, पंद्रो ले डिवाईट गया याल स, अनि यो हेसाब कसरी सॉल्ट गरनेता, सो तेसको बहाईट टेक्निक सिखनूस, अईले को लागी सा, यो सॉल्ट बहाई से गई, दोसरो 3 हो, तबाई एसरी त्यो 5X, 3X मानेरों न गरनो वाला, ठीक्सा, कते पनि आउशक्ता साय ना तेसको, यो दुईवडा 20 को डिफरेंस कतियोंश, यो दुईडा 20 को डिफरेंस होंश, दुई, रेशियो अनुसार 2, तरा भास्तविक डिफरेंस कतियों, 10 हो, दिएगुशनिया इक्वेशन मा, अंतर 10 बनेर, रेशियो अनुसार 2 हो, तरा खास भास्तविक डिफरेंस कतियो, 10 हो, सो हामी बन्ने गरशों, 2 बराबर 10, तेसवाई 1 बराबर कतियोंश, 5 होंश, 10 लाइद दुईले भाग गरदिने, 1 बराबर 5, 1 को वैल्यू आमले निकालें 5, यो 1 को वैल्यू खुबए काम लागने वैल्यू, एस वड़ा हामी अब एक्च्वल नंबर अरू निकालना सक्षों, सो तपाईको पईलो संख्या कति रह सा बने रनिकालना पर्या बने, यो रेशियो लाइ, यो 1 को वैल्यू ले मल्टिप्लाई गरदिनू पर्षा, सो तपाईको फस्ट नंबर होंश, 5 इन्टु 5, 25, र सेकेंड नंबर होंश, 3 इन्टु 5, 15, यो 1 को वैल्यू जथी आउस, तेसले यो रेशियो लाइ मल्टिप्लाई गरदिनूस, सो 5 इस्टू 3 लाइ, हामी मल्टिप्लाई गरद रासम, यो 5 ले, सो 5 पन्जे 25 पईलो संख्या हो, 5 निया 15, 20 र संख्या हो, अब 25 गुणा 15 गरदिने हो बने, तबाईको आंसर आयांसर 3 से पशत्तर, सो अप्षिन नम्बर, A is the right answer, ठीक्सा, यसरी निगालन पूर्शा आउगले, लईयो वीडियो को लास्ट क्वेशिन, क्वेशिन नम्बर 10, इन अजू, देर आज देर आज देर एंड डग्स, एवड़ा चिडिया खानामा, हरीन हरूशन, र हास हरूशन, केही मात्रामा, if the heads are counted, there are 180, यदि त्यो जनावर हरुको टावको गन्नी हो वने, 180 पुक्स, र खुट्टा गन्नी हो वने, 448, 448, तेस भए, हरीन हरुको संख्या कती रहेश, त्यो आमले निकालनी, खिक्स, अब यो वाला क्वेशन मा, मेन ध्यान दिनू बढ़ने कुरा के होंच, वन्दारी, कोईली पन यस्तो टावको क्वेशन आयावनी, यस्ते इकिसिम को बनावट वोंच देसको, यवटा जनावर होंच, चार खुट्टे वाला, अब इसलाइ solve गरने shortcut trick सीखनुँँज योड़ा ता एकदम ठूलो प्रोसेस हुँँज त्यों मतबलाई सीगाई रहा से नवाई X रो Y मायनेर गरने equations रूबनाईर हामले ता एकजाम मा फास्ट गरनुज सो फास्ट तरीका सीखनुज सबसे पईलो स्टेप मातपाई के गरनुज योजो लेक सरूसा ना खुट्टा को संख्या त्यों खुट्टा को संख्याला हामेशा divide by 2 गरनुवला आधा गरने सो 448 लाई 2 ले भाग गर दिनी हो बनी 2224 आयाल सा अब यो 2224 वड तबाई यो टावको को संख्या गटाई दिनी होंज सो 2224 वड हामले टावको को संख्या गटाई दिनी हो बनी यस वड आयरा साच्वालिस योजों संख्या होंज यो हमेशा के होंज 4 खुट्टे प्राणे को संख्या 4 खुट्टे प्राणे हम लाइग क्ये सुदेगु से यसमा हरेण अरुको संख्या बताऊनुस सो चमालिस आई दालियो सो अप्शन नमबर C is the right answer सब क्यो यदि हम लाइग हास अरुको संख्या सोदेगु बई के गरते हामीते सपसाडी यो एकसे अशिवड तबाई दिनोंच एकसे अशिवड गटाऊन वळा इनमने सब को टाव को एक एक हुँण च यसको मतलब टोटल त्यानी रगसे अशिवड जना वर सन सो एकसे अशिवड दी यदि चमालिस वडा हरेण चन मनि विजी हास कति वला त एक्से अस्य वड़ा समालेस गटाए दिनूस एक्से चत्तिस तबाइग मैंस रहा हल्ज़ रहा है ओके यो वीडियो मा एथी नी वोपेस मा एक्स्प्लेंड गरुगो सब्पले ट्रिक्स और कंशेप्स अरु तबाईले रामसंगो भूजनु भायगो अला यर यो वीडियो मन पर एको सबने लाइक र शेर पके बनी गरनू सर मेरो YouTube चैनल माथ अदिक्शनल लाइख सब्सक्राइब गरनू सा रनू बलनु वाला महेस्ते यूस्फुल वीडियो लेरा तबाईगो लागी ताम आवदी गरने सू अईले पो लाग बिटांसू बाईख सुने इस बाइख से यू सुने इस बाइख सुने इस पर्ट